नमस्कार से पोस्ट में आपका स्वागत है मैं स्तिहां भारती आपके साथ बहार में कोरोना संकट के बीच एक बार फिर से मुख्यमंतरी नितीश कुमार ने जनता से बड़ी अपील की है जी हां उन्होंने आज जनता से अपील करते हुए लिखा है कोरोना के संकट काल में सरकार सभी जलूरी कदम उठा रही है इस आपदा से निपटने के लिए बेहत धैर अनुशासन और हिम्मत के साथ काम करने वाले चिकित सकों नरसों सफाई कर्मियों प्रशासन और पुलिस के लोगों सही सभी कोरोना योद्धाओं का हम पूरे विहार परिवार की तरफ से आभार व्यक्त करते हैं जी यहां तो सेमितिश कुमार ने कोरोना योद्धाओं का स्वागत किया है आभार व्यक्त किया है और आगे उन्होंने लिखा है इस आपदा में अनेक समाजिक संगठनों के प्रतिमिधी गन मानत्ता की सेवा कर रहे हैं परिवार की तरफ से धन्यवाद करते हैं जी हां तो मुख्यमंत्री नितीश कुमार धन्यवाद करते हुए नजर आ रहे हैं सोशल मीडिया पर जुस तरह से सकरात्मक मैसेज दिये जा रहे हैं लोगों के द्वारा तो मुख्यमंत्री नितीश कुमार काफे खुश नजर आ और उन्होंने बहार परिवार की ओर से बहार के तमाम लोगों को धन्यवात कहा है और कहा है कि उनका ये काम सराहनी हैं कोरोना की पहली लहर के दोरान बिहार ने बहुत डिर्धता और साहस के साथ ये लड़ाई लड़ी है इस बार भी कोरोना गाइडलाइन्स का पालन करते हुए हमें अपने को और अपनों को बचाना है कोरोना के खिलाफ इस जंग में सरकार का साथ देना है आईए संकल्प लेते हैं कि हम सब मिलकर इस जंग को जीतेंगे जी हां तो मुख्यमंतरी नितीश कुमार बड़ी अपील करते नजर आ रहे हैं उन्होंने तमाम लोगों को धन्यवात दिया है जो इस कोरोना में बढ़ को अभार करते हैं बड़ी अपील की है कि सरकार का साथ दे बिहार के लोग क्यूंकि आपको उता दे कि इस बार कोरोना महामारी ने भैयावह रूप ले लिआ है सरकार हर संभग कोसिस कर रही है कि इस महामारी से बिहार वासियों को निजात मिल जाए हर संभग कोसिस की जा रही है सरकार की तरब से और आज मुख्यमंतरी नितेश कुमार जनता से अपील करते हुए नजर आए है कि जनता बिहार की जनता बिहार सरकार का साथ दे इस महमारी के वक्त में और उन्होंने जो फ्रंट लाइनर से जो कोरोना वर्यर से उन्हें धन्यवाद भी किया है अगर आपको ये खबर अच्छी लगी हो तो मारे चानल तो जरूर सब्सक्राइब कीजेगा फेस्बुक पेज को भी लाइक और फॉलू कीजेगा धन्यवाद